हेलो गाइस कैसे हो आप सब उमीद करते हो कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज को जो वीडियो है उसके बारे मैंने कुछ दिन पहले दो-चार दिन पहले एक डेडिकेटव वीडियो और लेडी बना रखा है जो कि है रियल मी 2 प्रो तो उसके बारे मैं कुछ और न आजने वाला है कुछ इंटीजर ने बताया गया है तो उसको भी मतलब वीडियो विडियो दिखा देंगे तीजर को तो दोस्तों अब हम स्वानी कुमार और आप देख रास के बारे में आदो लेट सेस्टार्ट को पता होगे कि रियल मी ने अभी एभी थीन फोन नाई दो पोपॉन लाँच किया जैसे कि पहला फोन था वो था Realme 1, Second phone था Realme 2, Realme 1 काफी मतलब चर्चे में रहा गया, काफी हिट हुआ और के बाद Realme 2 लाँच किया गया, जो किसी सेप्टेम्बर के महीने में लाँच गुआ था दोस्तों, और जो कि Realme 2 था उतना बवाल निका पाया, लेकिन बावाल किया कि कि उस प्राइस रेंडवे काफी अच्छा, इस वेसी कोई किसन दे रहा था, सिर्फ प्रोसेसर को छोड़के दोस्तों, और अभी Realme नए फोन लाँच करने वाला है 26-28 तारिक के बीच में, इसी सेप्टेम्बर के महीने में, जिसका नाम है Realme 2 Pro, तो इसमें आप लोगों को मिलने वाला है, Waterdrop design वाला डिस्प्ले, मतलब एक नौच वाला डिस्प्ले, जो कि इस्तम छोटा सा नौच होगा, ओपो के जैसे की F9 और F9 Pro में मिलता है, वही डिजाइन आप लोगों को इसमें मिलने वाला है, दोस्तों, से भी काभी अच्छी और बैक साइट की बात करें तो आप लोगों को जैसे बता है, तो F9 Pro का ही copy है, लेकिन जो F9 है, उसमें आप लोगों को पीछे में सिर्क ग्लास बोडी और थोड़ा ग्लासी लुक मिलता है, लेकिन जो की Real Me 2 है, उसमें आप लोगों को मिलने वाला है, सोड़ा सा मैट फिन तो काफी अच्छी हो जाएगी इन कलरों के साथ इसका combination, और मेन बात इसकी प्रोसेसर की बात करें, तो आप लोगों को प्रोसेसर बता दे, इसमें तगड़ा प्रोसेसर होने वाला है, जो कि Real Me 1 में था वैसा इसमें प्रोसेसर होने वाला तगड़ा वाला, क्योंकि Second Real Me 2 प्रोसेसर के नाम से हिट नहीं हो पाया दोस्तों, तो बहुत सारे लोग उसको छोड़ा बोल दिये, इसलिए Real Me 2 Pro में आप लोगों को तगड़ा प्रोसेसर देगा, उससे आराम से लोग PUBG खेल सकते हो, विनर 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 चिकन डिनर भी आप लोग खा सकते हो, चिकन डिनर जिसे मेरे को ज़्यादा चांसे से लग रहा है क्योंकि आपको और Real Me जाद तर इनी सबसे है, मतलब वो इनी प्रोसेसर को ज़्यादा तर भाय करते हैं, तो आगे मैं बताएं हो आप लोगों को इसका डिस्प्ले होगा, वोई 6.3 इंचेस का वही वाला डिस्प्ले होगा सेम आप लोगों को दिखा है, बस इसमे नौच थोड़ा चेंज दिखेगा, और बैक साइट में थोड़ा से डिजाइन हलका सा मैट फिनिस से मिल जाएगा, और इसके बाद कुछ इसमे बैटरी भी सेम रहेगी, और सभी चीज़े सेम रहेगी, बस इसमे आप लोगों को मि जैसे की बैर्सिटी हो गई है, और सब्सक्राइब भी सेम रहेगा, तो दोस्तों इसकी अविलिबिलिटी के बताया था आप लोगों को इसमें जहां तक मुझे लगता है, फिलिपकार्ट में ही मिलेगा दोस्तों, फिलिपकार्ट में ही ऑफिस्या लाँच होगा, जहां त जहां तक 10 रुपए पैकेट में हैं, तो दस रुपए वाले ही लेट्टी खरीद होगे दोसको, तो प्राइसिंग के मामले में हम इसमें बोले हैं, हम अपने साइट से एग्जैक्ट प्राइस नहीं बता सकते लेकिन अपना ओपेनियन बता सकते हैं, कि हमने सोचा कि इतना इतना सीतना प्राइस हो सकता है तो मुझे लगता है कि 14,000 उपे से 18,000 के बीच में इसका प्राइसिंग रेंजा रहेगा 14,000 से 18,000 के बीच में जहां तक मुझे लगता है कि जो कि LOWER VARIANTS अगर इसमें 2-3 VARIANTS निकलते हैं तो LOWER VARIANTS होगा वो जहां तक मुने को 14000 को होना चाहिए और जोगी हायर विडियेंट होगों 18000 तक 6GB वाला जहां तक होना चाहिए लगता है तो देखते हैं कैसा होता है और जहां तक टक्कर देते हुए दिखेगा है एसुस के जेनफोन सब्सक्राइब को और रेडमी के नोट 5 प्रो को टक्कर देते हैं तो दोस्तों देखने हैं कि क्या होता है रियल्मी टू प्रो के साथ और अगर कुछ और लेटेस्ट इसके उपर न्यूज निकलते है तो मैं वीडियो बना दूंगा और लॉंस होने के पास वीडियो एक्श् सब्सक्राइबर से दिला दो क्योंकि हमी अटके आए भी 1500 सब्सक्राइबर है तो थोड़ा आगे बढ़ाओ तभी तो आप लोगों को प्यार हम भी दिखा पाएंगे तो लेटेस्ट इस्ट इवीडियो लाते रहता हूं दोस्तों सब्सक्राइब भी कर दो और लाइक कर द बढ़ाइ